अगर तुम्हारे test के मार्क्स कम आ रहे हैं और उतने पे ही स्टक कर गए हैं या फिर और भी कोई भी तुम्हें test रिलेटेड प्रॉब्लम है तो ये वीडियो तुम्हारे लिए ही है, तुम्हें इसे एंड तक जरूर देखना चाहिए। So hey guys, this is Vaibhav, currently a second year MBBS student at VMMC and Safdarjung hospital Delhi. So इस वीडियो का टॉपिक क्या है वो तो तुम जान गए हो। वीडियो को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। पहले पार्ट में हम बात कर रहे होंगे कि तुम्हें test से पहले क्या करना होता है। दूसरे पार्ट में हम बात करेंगे कि test के दौरान तुम्हें क्या करना है। तीसरे पार्ट में हम बात करेंगे कि test खत्म होने के बाद तुम्हें क्या करना है। और तीनों का एम सेम है, तुम्हारे Test marks को इंक्रीज करना। सो, बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं, लेट्स बिगिन। अब test से पहले क्या करना है वो देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो तुम्हें देखना है कि सिलेबस क्या है, ठीक है, उसमें कौन-कौन से चैप्टर आ रहे हैं। अगर तुमने कोई चैप्टर उसमें से नहीं पढ़ रखा है तो उसको तुम पहले कंप्लीट कर लो, ठीक है। उसके बाद test से एक हफ्ता पहले से तुम्हें उसके लिए रिवीजन शुरू कर देना है, ठीक है। देखो अब तुम्हारे पास छः दिन होंगे रिवीजन के लिए, तो उसमें अब तुम्हें दो-दो दिन के तीन स्लॉट्स बना लेने हैं। पहले दो दिन तुम्हें फिजिक्स पढ़नी है, उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस वगैरह हैं वो सॉल्व कर लेने हैं, ठीक है। उसके बाद के जो दो दिन हैं उसमें तुम्हें केमिस्ट्री पढ़नी है, और तीनों ही chemistry, inorganic chemistry, organic, physical chemistry, ठीक है। उसके बाद अगले दो दिन में तुम्हें बायो पढ़नी है, क्योंकि बायो वॉलेटाइल सब्जेक्ट है इसलिए उसको लास्ट में रखा है, ठीक है। उसके अलावा जो सैटरडे होगा, यानी तुम्हारे test से एक दिन पहले, उस दिन तुम्हें जो बाकी के शॉर्ट नोट्स भी हैं उनको भी रिवाइज कर लेना है साथ के साथ ही। जो तुम्हारा पूरा सिलेबस है वो तुम्हें सैटरडे की शाम तक पूरा करने की ट्राई करनी है, ठीक है। इसके बाद test के दौरान तुम्हें क्या करना होता है, तो सबसे पहले तो test से कम से कम एक घंटा पहले जो जो टॉपिक्स तुम्हारे test में आ रहे हैं उनको पढ़ना छोड़ देना है, ठीक है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो नीट से पहले भी तुम्हें सब कुछ रिवाइज करने का टाइम नहीं मिल पाएगा, इसलिए अपने आप को वर्स्ट के लिए तैयार रखो। और जो ऑर्डर है वो क्या ऑर्डर फॉलो करना है, देखो मैं तो बायो, केमिस्ट्री, फिजिक्स ये ऑर्डर फॉलो करता था और, अ, मैक्सिमम लोग यही ऑर्डर फॉलो करते हैं। लेकिन अगर तुम कुछ और फॉलो करते आ रहे हो और उससे तुम्हें सही लग रहा है तो तुम ऑब्वियस सी बात है उसके साथ जा सकते हो, कोई ज़रूरत नहीं है इस, इस पर स्टिक करने की, ठीक है। इसके बाद कुछ छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जो हैं तो बहुत छोटी-छोटी, बट तुम्हारे मार्क्स में वो थोड़ा बहुत फ़र्क ला सकती हैं। जैसे जब तुम एग्ज़ाम देने जाओ और ऑफलाइन तुम्हारा test है तो थोड़े से कंफर्टेबल कपड़े पहन के जाओ, पजामा वगैरह इन सब में जाओ, ताकि तुम्हें वहाँ पे परेशानी ना हो, ठीक है। उसके अलावा एग्ज़ाम से पहले थोड़ा सा लाइट खाओ ताकि तुम्हें उस टाइम नींद ना आए। और ओ एम आर जब भी फिल करो तो ओ एम आर साथ के साथ भी फिल मत करो और बिल्कुल लास्ट में भी फिल मत करो। क्या कर सकते हो तुम, जैसे ही तुमने क्वेश्चन सॉल्व किया उसके बाद, अ, तुम जो तुम्हारी ओ एम आर शीट है उसमें जो भी तुम्हें आंसर सही लग रहा है उसके गोले में तुम हल्का सा स्लैश कर दो। इस स्लैश से क्या होगा कि ये स्लैश, अ, डिटेक्ट नहीं होता है, अ, अनलेस और अनटिल तुमने बहुत ज़्यादा डार्क कर दिया उसको, बिल्कुल हल्का सा करना।
और फिर अगर तुम जब बाद में चेक करोगे तब देख सकते हो कि अगर तुम्हारा वो ऑप्शन सही है तो तुम उसको पूरा फिल कर लो, नहीं तो तुम दूसरे ऑप्शन को भी टिक कर सकते हो उस टाइम पे, ठीक है। तो इससे पहले हम वीडियो में आगे बढ़ें, जब तुम test देते हो तो उसमें ऐसे काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं जो तुम्हें उसके सॉल्यूशन देखने पे समझ नहीं आते। उसके लिए तुम अलग-अलग बुक्स भी चेक करते हो, बट वहाँ पे भी तुम्हें सही सॉल्यूशन सही तरह से समझाने वाला कोई नहीं होता। तो ऐसे में मैं तुम्हें रिकमेंड करना चाहूँगा तुम Filo ऐप यूज़ कर सकते हो। इसमें तुम्हें क्या करना है, इसमें जो भी तुम्हारा क्वेश्चन है वो तुम्हें अपलोड करना है, उसके बाद जो भी उससे रिलेटेड सब्जेक्ट है, जो टॉपिक है वो सब सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद तुम्हें तुम्हारा एक ट्यूटर अलॉट कर दिया जाएगा जिसके साथ तुम वन ऑन वन कन्वर्सेशन कर सकते हो और अपने सारे डाउट्स जो भी तुम्हें आ रहे हो वो क्लियर कर सकते हो। इतना ही नहीं, उस सेशन का तुम्हें एक रिकॉर्डिंग भी प्रोवाइड कर दी जाती है जिसमें अगर तुम्हें लगता हो कि बाद में भी तुम्हें कोई उस, अ, क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ रही है या कुछ और डाउट आ रहा है तो तुम उस रिकॉर्डिंग को देख के अपने जो डाउट्स हैं वो फिर से क्लियर कर सकते हो।
सो Filo ऐप पे आ जाने के बाद तुम्हें कनेक्ट टू ट्यूटर सेलेक्ट करना है। उसके बाद जैसे ही अपना तुम क्वेश्चन अपलोड करोगे तुम्हें तो हमारे ट्यूटर से कनेक्ट कर दिया जाएगा। अगर तुम्हें टीचर पसंद आया तो तुम उसको फेवरेट ट्यूटर भी मार्क कर सकते हो। इसके अलावा इसमें तुम्हें हर सब्जेक्ट के जो भी चैप्टर्स हैं सभी के नोट्स मिल जाएंगे, जो पी वाई क्यूज़ हैं वो मिल जाएंगे, और साथ ही इसमें test सीरीज़ भी है तो उसमें भी तुम एनरोल कर सकते हो। साथ ही इसके जो मॉक test हैं उनको भी तुम सॉल्व कर पाओगे। अगर तुम इसका प्रीमियम वर्जन परचेस करना चाहते हो तो मेरा कोड VGFILO100 यूज़ कर सकते हो, उससे तुम्हें फ्लैट 10% ऑफ मिल जाएगा।
अब देखो, test खत्म होने के बाद क्या करना होता है, test खत्म होने के बाद तुम्हें करना होता है test एनालिसिस, ठीक है। अब ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर तुम ये नहीं करोगे, इससे पहले के सारे स्टेप्स कर लो, कुछ अलग स्टेप कर लो, कुछ भी कर लो, तुम्हारे मार्क्स इंप्रूव नहीं होंगे। ये सबसे क्रूशियल स्टेप है test देने के बाद, ठीक है। तो क्या करना है मैं वो तुमको एक चार्ट से समझाऊंगा, ठीक है। देखो, सबसे पहले test एनालिसिस में तुम्हें क्या करना है, जो तुमने क्वेश्चंस रॉन्ग किए उनको तुम्हें सॉल्व करना है। तुम्हें सेक्शन बी के जो क्वेश्चंस हैं जो तुमने 10 किए होंगे, 15 में से 10 किए, जो प-, बाकी के बचे हुए 5 हैं वो सॉल्व करने हैं, क्योंकि इस बार ही सेक्शन बी में आया है, हो सकता है अगली बार वो सेक्शन ए में आ जाए, ठीक है। तीसरा, तुमने जो क्वेश्चन छोड़ दिए, ठीक है, या तुमसे छूट गए, वो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। इन तीन तरह के क्वेश्चन तुमने सॉल्व किए, उसके बाद तुम्हें पता चल जाएगा कि ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जिनको तुम मिस्टेक्स के साथ सॉल्व कर रहे हो, ठीक है। अब उन मिस्टेक्स को, जो मिस्टेक वाले क्वेश्चन है उनको पहले देखो कि क्या वो एनसीईआरटी से बाहर के हैं, खासकर बायो और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। अगर वो एनसीईआरटी से बाहर के हैं बायो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में तो उनको तुम छोड़ दो। बाकी के जो बचे हुए क्वेश्चन हैं उनको अब तुम दो में डिवाइड करो। एक होंगी तुम्हारी कंसेप्चुअल मिस्टेक्स, एक होंगी तुम्हारी सिली मिस्टेक्स। जो कंसेप्चुअल मिस्टेक्स हैं, कंसेप्चुअल मिस्टेक्स के लिए तुम्हें क्या करना है, सबसे पहले अपना कंसेप्ट क्लियर करना है, जो भी तुम्हें डाउट्स हैं वो क्लियर करने हैं। वो कैसे कर सकते हो वो तुम्हें बता दिया, तुम Filo के थ्रू कर सकते हो, ठीक है। और बाकी जो सोर्सेस हैं उनको यूज़ करके कर सकते हो। इसके अलावा जो तुमने गलतियाँ की उसको एक मिस्टेक कॉपी में लिख लेना है। अब वो जो मिस्टेक कॉपी है उसको तुम्हें टाइम टू टाइम रिवाइज करते चलना है, क्योंकि वही जो मिस्टेक्स तुम जो यहाँ पे पहली बार करोगे वही बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे तुम आखिरी में भी कर रहे होगे, ठीक है। इसलिए तुमने ये मिस्टेक कॉपी बना ली और इसको टाइम टू टाइम रिवाइज किया। इसके बाद आ जाते हैं सिली मिस्टेक्स। अब बहुत से लोग होते हैं जो कंसेप्चुअल मिस्टेक्स तो एंड तक आते आते सुधार लेते हैं, क्योंकि उन्होंने शुरुआत में सिलेबस नहीं पढ़ा होता, लास्ट तक आते आते वो लगभग पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेते हैं। बट सिली मिस्टेक्स का क्या करें? सिली मिस्टेक्स बार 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 हम सेम मिस्टेक्स रिपीट करते रहते हैं। मैं भी यही करता था। तो उसके बाद से जब से मैंने ये चीज़ की, मुझे अपने अंदर ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट नजर आया, इसलिए मैं तुम्हें ये बता रहा हूँ। मैंने क्या किया था, एक पेज लिया, एक पेज पे मैंने जितनी भी अपनी सिली मिस्टेक की है एक, अ, क्वेश्चन, एक, अ, सॉरी test में, उन सबको मैंने नोट डाउन कर लिया और उस पेज को मैंने अपनी वॉल पे चिपका दिया, ठीक है। उसके बाद मैं जब भी test देता था उससे पहले वो सारी जो भी मिस्टेक्स हैं उनको एक बार ही देख लेता था। द-, 10 से 15 मिनट पहले बस test से तुम वो सारी मिस्टेक्स देख लोगे, तुम्हारे सबकॉन्शियस माइंड में वो फिट हो जाएंगी कि ये सब मैंने गलतियां की थी कि मैंने करेक्ट को इनकरेक्ट पढ़ लिया या इनकरेक्ट को करेक्ट पढ़ लिया, मैंने नॉट नहीं देखा या, अ, all statements are true except except नहीं देखा। ये सब जो गलतियां हैं वो यहाँ पे लिख लो। उसके बाद तुम जब जैसे ये सब देख के फिर पेपर देने जाओगे, तुम देखना तुम्हारी जो मिस्टेक्स हैं वो बहुत कम हो जाएंगी, या हो सकता है कि तुम कोई भी सिली मिस्टेक ना करो पूरे पेपर में। सो, मैं तो सजेस्ट करूँगा तुम जो ये चार्ट है इसको अपनी कॉपी में बना लो और ऐसी जगह इसको चिपका दो कि जिससे तुम बार-बार इसको देखो और तुम्हारे जहन में बैठ जाए कि हाँ हमें test एनालिसिस करना है और इसी तरह से करना है। और मैं जानता हूँ देखो 1 से 2 घंटा तुम्हें हो सकता है लग जाए test एनालिसिस में, बट तब भी तुम्हें test एनालिसिस करना है, क्योंकि यही वो चीज़ है जो असलियत में तुम्हारे जो मार्क्स हैं नीट के उनको सुधार सकता है, ठीक है। तो यही था आज का वीडियो। आई होप तुम्हारे जो भी डाउट्स हों वो क्लियर हो गए हों test से रिलेटेड। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.